नमस्कार मैं हूँ मुसकान अजमानी और आप देख रहे हैं देश का सबसे विश्वसनी और चैनल प्राइम टीवी तो चलिए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों की ओर उत्र प्रदेश में मुक्य मंत्री योग्या अदितनात की अगुआई में बीजेपी लगातार दूसरी बार प्रदेश में सरकार बनाने में काम्याब रही है नई सरकार में वो कौन सी चहरे होंगे जो हमें सत्ता की सीट पर बैठे हुए दिखाई देंगे इस प्रश्ण का जवाब सिर्फ केंद्रिय अन्नेत्रित के ही पास है नई सरकार के मंदरी मंडल के सतस्यों के नाम पर दिल्ली में ही मोहर लगेगी कि आखिर प्रदेश में कौन से नई चहरे जनता को मिलेंगे इसको लेकर यूपी के नेताओं की कल बड़ी बैठक दिल्ली में होगी इस दौरान मंत्री मंडल विस्तार और सरकार के गठन पर भी चर्चा होगी और कौन से मंत्रियों को सूबे की कमान मिलेगी कौन-कौन से नई मंत्री जनता देखेंगे इसका भी फैसला कल ही होगा ये बैठक में जेपी नड़ा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी समेथ सूबे के कई बड़े मंत्री इस बैठक में शामिल होने की उनके उमीच जताई जारी है इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए लखनव से हमारे समवाद दाता विभांशु जो चुके है विभांशु क्या लगता है इस बैठक में कौन-कौन सा बड़ा दिकर शामिल होगा जी मुस्कार अगर बात करें तो भारती जन्ता पार्टी की संसर्थिय दल की बैठक मिनटों से सुभात हो चुकी है और इस पे आपके बड़े चहरे की बात करें तो देश के प्रधार मंत्री नरेल लिगमोदी और ग्रिह मंत्री अमित्सा और आपके भाजपा के वास्ति अध्यक्षे जेपी नर्ड़ा समेथ तमाम वो संसर्थ है जो की बीजेपी पार्टी से 2019 के अंदर में लोगसभा का चुनाव जीत किया है वो सभी संसर्थों के समख्ष मंत्वी का भी सम्हुदन कुछी समय में होने वाला है और साथी साथ अकले लगाई जा रही है कि जो पाँच राजियों में चुनाव हुए है और जिसमें से चार राजियों में भाजपा को पूर बहुमत के साथ सरकार बनाने को उनके कारकाव के मेहनत के विज़से सरकार बनाने जा रही है तो कहीं न कहीं उन कारे करता हो साथ ही साथ उन पधादिकारियों को भी धन्यवाद अर्पित करते हुए देख सकते हैं पधरमंतरी साथ ही साथ वहां भारती जनता पार्टी के रास्की अध्याक्ष जेपी नडडा है तो वो एक हर एक जो से वो उनके तौप एक सिपाही जो पार्टी के लिए काम किया उन सभी को वो उनको सुझाओ देंगे और उन्हें मूल मंतर देंगे साथ ही साथ आपके उस्तरप्रदेश में तमाम मित्कों को तोर कर सुबे के मुख्यमंतरी दुबारा से कुरसी पर कबजा जमाने जा रहे हैं और ऐसी कई सारी अटकले थी कि नोड़ा जाने से लेकर और आपके 71 साल में कोई मुख्यमंतरी फुल टर्म के बाद फिर से रिपीज करें या दसकों पुराने की कोई सरकार उत्रप्रदेश में दुबारा से सरकार बनाए इन सब मित्कों को तोर कर एक बार फिर योगिया रितना सियम की कुरसी पर बैठन होगा जी अगर सुत्रों के माने तो ऐसी खबरे आ रही थी कि होली के बाद 20 या 21 में शपत ग्रहन समारों हो सकता है तो क्या अभी तक ऐसी कोई और अपडेट आई है जी मुष्कार अगर बात करें तो मुख्यमंत्री अभी जो योगिया रितनात्र है वो उत्रप्रदेश के कारिवाहत मुख्यमंत्री है उन्होंने अपना इस्तीफा उत्रप्रदेश की वाजपाल आनंदी बेन पटेल को दे दिया है साथ ही साथ अब आनंदी बेन पटेल कि वाजयपाल का एक समिधानिक पद होता है, वहां से सरकार बनाने की एक वस्ताव आएगा, क्योंकि भाजपा बहुमत के साथ आई और सबसे बड़ी पार्टी बनके उगरी है, तो सबसे पहले उसके पास सरकार बनाने का पश्ताव जाएगा, उसके बाद, उन सब चीजों क के बाद सपतगरहन का प्रोग्राम डेसाइड होगा अटकले लगाई जा रही है कि होली के बाद 20 के 21-22 के बीच में ही सपतगरहन होगा मगर अभी दिली में बैठा आपने देखा कि होगी आलितेनाद दो दिन के दिले दोरे पे थे जहां वो सभी बड़े नेताओं से मिले चाहे बात की जाए चुनाव प्रभारी बीयल संतोस चाहे बात की जाए सुनील बंसल चाहे अनुराज ठाकुर चाहे खुद वधान मंत्री चाहे देश के रास्तपती सबसे मुलाकात क तो तो नेताओं का नाम सामने आ रहे हैं तो एनुरा प्रवेबी रानी मौर हो ब्रजेश ठाकु का तो ना मजबूत दावेदार के रूप में सामने आ रहा है जी अगर बात करें तो बेवी रादी मौर जो की पूर राज़पाल रही है और साथ ही साथ भाजपा की फिवादी चेहरा है और ये इन्होंने राज़पाल की कुर्शी से को छोड़ कर और आगरा की सीट से उन्होंने चुनाओ लगा और अगर बात करें तो महिला सीट में तो बड़े चेहरें बेवी रादी मौर ये काफी लोक भी हो सकता है कि महिलाओं को अगर भाजपा के अंदर में महिला के लिए एक डिपटी सीयम बनाने के पौधान के बिहार और अन्य जगों पे है तो हो सकता है कि ब मुहब लगती है जब तक मुहब लग जागे ये कहना सही नहीं कि मुख्य मंत्री कौन होगा वहीं अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक सुतन देव सिंग समेत जो कानूर मंत्री थे विवजेश पाठक उनके भी आसंकाय है कि उन्हें भी डिपिटी सियम बनाय जा सकता है साथी साथ ये अगर देखा जा तो इस बार का मंत्री मंडल काफी लंबा चोड़ा होगा अगर बात करें तो चालिस से अधिक मंत्री भी सपत ले सकते है राजे मंत्री समेत जी अगर बात कीज़े केशब बसाद मौरिकी तो वो सिराथू सीट से चु करें देकर मंत्री मंडल में सामिल किया जा सकता मगर साफ तो पर बीजेपी का एक बयान आ चुका है कि हारे हुए विधायकों को वहां विधान प्रविशत के दर्वाजे उन्हें नहीं भीजा जाएगा लूर आपके तो वहीं अगर देखे तो शिराथू से पल्लुई वाले चुनाओं में आप देखेंगे हो सकता है कि कहीं ऐसी सीतो से उप जबेले डाँ सकते हैं और आने वाले दोहजार चॉबिस की तैयारी को लेकर ओल लग सकते हैं तो जो पार्टी का आनला कमान इसके ऊपर निरभः कि वहा जिम्मेदारी देती है वहीं अगर बात करे तो आज के संसदी दल में 2024 के चुनाओ को लेकर एक समिच्छा बैठन भी की जा सकती है और उस पे बिचावी मर्स किया जा सकता है विपांशो अगर 2025 के सम विधान सब चुनाओ की बात करें तो 2024 के लोग सब चुनाओ का ये एक रोड मैप माना जा रहा है तो क्या लगता है 2024 में भी योगी और मोधी लहर का असर देखने को मिलेगा जी मुसकाद अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश चुनाओ जो की उवे देश के सबसे बड़े राजिका चुनाओ था जहां सबसे ज़्यादा विधान सब और साथी साथ सबसे ज़्यादा लोग सबसीटे भी हैं तो कहीं न कहीं इसे उत्तर प्रदेश को 2024 का स्टेविफ फाइनल कहा गया और अगर बात करें तो इस बार आपने देखा कि इन दो चेहरों को जनता ने कैसे पसंद किया और किस हद से उन्हें समर्थन दिया जिसके नतीजे जिसका नतीज़ा है कि भाजपा फिर उत्तर प्रदेश में एक बार फिर सरकार बनाने जा रही है और आने वाले चुनाओं में भी इसका अब विपक्ष दिखेगा कि विपक्ष कितना अपनी बातों को कहा पाता है और पच्छ की सरकार क्या अपना उसी जल्वे को कायर वक्ती है यह आने वाला समय बताएगा मगर बात करें अगर अभी ततकाल की तो आपने दो पांच राज्यों में चुनाओं में देखा कि चार राज्यों में भाजपा ने पूरवमत की सरकार बना लिया तो कहीं ना कहीं अभी प्रदान मंत्री के चेहरे जो आप में ल कर चालू है ताकि मंत्री मंडल जित्ती जल्दी से जल्दी हो सके वह अपनी ओच सर्मानी ले ले बाकी तीन राज्यों का क्या हाल है वहां पर कब ओच सर्मानी हो सकती है अभी हर जगह पे चाहे बात की जाए गोवा की चाहे मरी कूल की चाहे उत्राखन की चाहे आपके उ अपना इस्तीफा दे चुके हैं और जल्दी उन्हें भी राजिपाल की तरफ से नियोता मिल सकता है सरकार बनाने की वहीं अगर बात करें गुवा जो की सबसे छोटा राज है और छोटी जन संख्या के साथ उन्हाविधान सवाय होती है तो वहां बहुत ही इस तरह से उत्तर ऐसे चुनाव नहीं होते हैं तो इस पर की वी सूचना नहीं है वहीं पंजाब में आपकी लगभग 21 को सपत होने वाला है जी धन्यवाद भी भांचु इस खबर पर हमारे साथ जुनने के लिए तो लगातार दिल्ली में भाचपा पाटी का लगातार बैटकों का दौर जो एक बार फिर दिल्ली में बड़े नेताओं की बैठक होगी मंत्री मंडल विस्तार और सरकार के गठन पर इस दौरान इस बैठक में चर्चा हो सकती है तो आपको बताते चले कि दस मार्च को जब नतीजे आये थे तो उस दौरान भाचपा ने प्रचंड जीत के साथ भिलव हड़ी वाड और महिला सर्जिकल वाड के पास बने गोदाम में संदिग्द परिस्थितियों में आज सुपा आग लग गई वहीं आग लगने से अस्पताल में हड कंप मच गया आग लगने से भरती सभी मरीज अपने अपने बेट से उठकर इधर उधर भागने तो इस दोरान आप अपनी तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से राब रेली में अस्पताल परिसर के अंदर ही आग लगने की सूचना मिलते ही अस्पताल में जितने भी भरती मरीज और उनकी तिमारदार थे उनमें भगदर मच गई वो इधर उधर भागने दोडने ल जागी थी जिस पर हम लोग हम और मैं अपने राई के साथ आघ पर काबू पाया गया अब अब आग को पुझा लिया गया है जिला अस्पताल परिसर में रायवरेली में भीशानाग लग गई वहीं इस पूरे मामले की सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेट तो मौके पर पहुच गई लेकिन इतना बड़ा हाथसा होने के बावजूद अस्पताल प्रिशासन का कोई भी अधिकारी मौके पर नहीं प्रिशिस रूम है उसके बगल में बड़न वाल्ड है और दाहिने तरह महिला सर्जिकल वाल्ड है पीच में एक एंपस है यहां पर खबाल का सामान रखा हुआ था जिसमें फुरालने करते थे बीशेर से इस्टेशर से तो कहीं ला कहीं वो अग्यात कार्लों से जो है वो प्रियाग लगे और आज इसनी विक्राल हो गई क्या आपको बताते चले कि मरीज जो है वो अपने विस्तरों से उठकर अपने पीमारदारों के साथ भागने लगे जबकि बड़न वाल्ड बिल्कुल बगल में है और नहीं हाथ पर जो है सामने की तरब क्यों है को महिलाओ कर रिखा ल्ड़न का शिकल वारा है ओंशंकर जी इस दोरान अस्पताल का प्रिशासन व्हा में इस दोरान अस्पताल का प्रिशासन कहा था जी हाँ अगर अस्पताल की बात करी जाए तो अस्पताल पर शासल में जो फोर्ट क्लास करमचारी थे उन्होंने फाइल बिकेट को सूचना दी जबकि लस वहाँ पर स्वेमेस पिखाई पड़ी नह वहाँ पर कुछ जम्मेदालत कारी लस यमो कोई भी नहीं आया है जो फोर जले की वज़े से और जो है फाइल विकेट करमचारी ने तुर्श मोके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया ओम शंकर जाकर इतनी वड़ी लापर वाही की वज़ा क्या रही कि जिलस पताल में आग लग गई लापर वाही किसकी सामने आ रही है लापर वाही कहीं लग जिस तरह से घर्टा घर्टी है अगर आग पर काबू लाप पाया गया होता तो निश्ची के बहुत बली घर्टा घर्टा घर्टी आपने जो ख़बर हमको बताई उसमें यह भी बताया था आपने की इस दौरान आग लगने का जब हाथसा हुआ तो प्रशासन का कोई भी पर मौजूद नहीं था तो कि अधिया तो नहीं तो यह वह वह पर पहुच कर आप पर शाबू पाया गया ओम शंकर जी फायर प्रिकेट तो मौके पर पहुच गई लेकिन अस्पतार प्रिशासन को कोई भी अधिकारी मौके पर नहीं पहुचा जी हाँ चुकी घटा सुबह सारे पाच बजे की थी तो जो लाइट की करमचारी थे एक का दुक्ता वहीं जो फोर्ट क्लास है लसेज है वहीं मौके पर भी बाकी अगर नसीम हो थे ना ए एसीम हो थे ला गिलास पताल का कुल दॉक्टर यह जुम्मे दाल पर मेचारी यहा जो जो है देखते हैं क्या करते हो जाज क्या देश देते हैं या फिर टाल मटो कैसे टाल देते हैं अभी तक किसी मरीज की हताहात होने की कोई ख़बर सामने आई है उम्शंकर जी जी नहीं मरीज की हताहत होने की कोई मिखबर अभी सामने नहीं आई है और जो है वहां मरीज के जो तीमार दार थे उनकी यह पहुंचे हैं तो आपको पाल लिया गया है बनी घट्टा वहां घट्टे से बच गई ओम शंकर जी आग गोदाम में हमने देखा कि कितनी भारी मात्रा में वहां पे जो बैड्स है जो समान है वो मौझूद था तो आकिर क्या वज़र है इतनी भारी मात्रा में अस्पताल में सिकाबार का समान के अब तक मौझूद है जी आगो देखा ज़िए तो सफाई के लिए भी जो है वो बार बार जागरूप किया जाता है लेकिन कहीं लेकि गिला परसासंति जो है और अस्पताल परसासंति एक जो बहुत बड़ी काला परवाही सामने आई है कि कबार ज लेकर अब यान चलाए जा रहा है उसके बावजूद भी उनके आदेशों का या पलीता होता हुआ नजर आ रहा है आकिर क्यों आकिर इस मामले के बीचे जिम्मेदार कौन है जिया अगर जिम्मेदार देखा जाए तो ये जो सीमेस तो आप भी दोसी माना जा सकता है जो कि फिलास पताल के सीमेस की ही जुम्मेदारी होती है लेकिन नहीं नहीं सीमेस आई है अभी यह कहीं मोके पर ना पहुंचा हूं जी लापरवाही पर जो है एक सवाईया निसान है अभी तक इतना बड़ा हाथसा होगे तो मामले पर क्या कुछ कारवाई की गई है? अभी इस पाले में कोई जानकारी नहीं आई है शिसकी तस बने अभी सीमो जबाएंगे उसके बाद ही देखते हैं कि क्या रेस देते हैं उसके जिला अस्पताल के पर प्रसासर के ओपर कोई कारवाई करते हैं ओम शंकर जी आप इस खबर पर निगाह अपनी बनाया रखेगा क्योंकि इस खबर की पलबल के अपडेट हम आप से लेते रहेंगे तो रायबरेली से इस वक्त की आपको बड़ी खबर बता रहे थे जहां जिला अस्पताल पर इससर में आग लग गई वहीं आग लगते ही जो अस्पताल में जो भी मरीज और उनके तीमारदार उनके साथ मौके पर मौझूद थे उनमें भगदर मज गई वहीं इस पूरे मामले के बाद एक बड़ी लापरवाही सामने आ रही है कि हाथ से कि सूचना मिलने के बावजूद भी अस्पताल पर शासन का कोई भी आद प्राइम टीवी के इस खास कारिकरम में फिराल के लिए इतना ही देश अपर देश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार